नमस्कार dear friends, welcome to Vidyalankar classes once again. पहले तो आप लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आप लोगों ने एक बेस्ट इंस्टीट्यूट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के लिए चुना हुआ है। Now let me introduce myself, I am Malode Nandkumar. आप लोगों को आज से मैं biology के इंट्रोडक्शंस, biology के कंसेप्ट्स, biology से रिलेटेड सारे पॉइंट्स बताऊंगा। चलो शुरुआत करते हैं सबसे पहले तो हमारे सब्जेक्ट से। Let us start with the first point, that is the introduction to biology. What is biology? Biology क्या है? तो ये biology means what? Study of life, study of living things. ये स्टडी ऑफ का है लिविंग थिंग्स। लिविंग थिंग्स का स्टडी करने को कहते हैं biology. ये लिविंग थिंग्स क्या है? आप लिविंग थिंग है, मैं लिविंग थिंग हूं, हम इंटरेक्शन कर रहे हैं। ये pen, it is a non living thing, the board, it is a non living thing. फिर लिविंग थिंग्स क्या है? What is the difference between non living thing and living thing? So living thing के अंदर लाइफ है, right? So what is a living thing? The things which have life. हम सब लोगों के अंदर आज लाइफ है, बट ये लाइफ क्या है? लाइफ किस में है? लाइफ कहाँ है एग्जैक्टली? आप लोगों में है, मुझ में है, but where it is exactly? मेरे बॉडी के कौन से पार्ट में लाइफ है? तो एवरी पार्ट में लाइफ है। हमारे बॉडी का एवरी पार्ट किससे बना है? Cell, right? लिविंग ऑर्गेनिज्म में कौन आएगा? बैक्टीरिया आएगा, हाथी आएगा, प्लांट्स आएंगे, एनिमल्स आएंगे, सारे लोग आएंगे। सब लोगों के बॉडी में बेसिक क्या है? सेल है, बरोबर है। So what is a cell? Cell is the basic structural and functional unit of life. Structural and functional unit of life. आज हमारे बॉडी के सारे स्ट्रक्चर सेल से बने हैं। बॉडी के सारे फंक्शंस को सेल कंट्रोल कर रहे हैं। तो that's why cell is called as a structural and functional unit of life. But ये सेल काम कैसे कर रहा है? ये तो कोई बैटरी वाला सेल नहीं है, ये कोई physics wallah कोई सेल नहीं है, ये हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का सेल। सेल काम कै-, कैसे कर रहा है? बिकॉज सेल के अंदर जान है, सेल के अंदर लाइफ है।
बट अभी तक हमको वही सवाल है कि लाइफ क्या है, इसका आंसर नहीं ढूंढ पा रहे हम लोग। लाइफ कोई ऑब्जेक्ट है क्या? नहीं। एक सेल को ले लो, एक आपके सामने सेल है, मेरे यहाँ पे दोनों हाथों में सपोज दो सेल है, one is the living cell and second one is the dead cell. आप लोगों को तो पता है कोई सेल डेड होता है, राइट। तो ये इधर डेड सेल है और यहाँ एक लिविंग सेल है। What is the difference? पहले तो दोनों में क्या फर्क है? दोनों भी तो सेल है, इसमें भी सब कुछ है, इसमें भी nucleus, mitochondria, chloroplast, Golgi body, cytoplasm, दोनों सेल में इक्वल क्वांटिटी ऑफ मटेरियल है। फिर ये लिविंग है और ये डेड क्यों है? What is the difference? Difference is the activities present in the cell. ये जो सेल है दैट इज ए लिविंग, ये लाइव सेल है, लाइव, और ये डेड सेल है। दोनों में फर्क क्या है? It is having life and it is not having life, no life, right? तो इसमें लाइफ नहीं है, मतलब क्या नहीं है? इसमें तो सब कुछ है, but what is lacking behind, क्या कम है? तो द प्रोसेस इज लैकिंग। ये लाइफ जो है ना, life is nothing but the result of, अब ध्यान से सुनो सब लोग, the best definition of biology में लाइफ का definition. What is a life? Life is the result of all the basic activities taking place in the cell, which is in a controlled form. Point to be noted. फिर से मैं दोहराता हूं, what is a life? Cell के अंदर होने वाली एक्टिविटीज। इस सेल में एक्टिविटी नहीं चल रही है, ये स्टॉप हो चुका है, इसमें कुछ भी नहीं है, because it is not having life. So dear friends, आज हमारे सामने लाइफ का डेफिनेशन आ चुका है। तो what is a life? Life is nothing but result of, life is a result, life is a result. किसका रिजल्ट है? Result of processes, result of का है प्रोसेसेस, लिविंग ऑर्गेनिज्म के सेल में होने वाली प्रोसेसेस। लेकिन ये प्रोसेसेस होना मतलब क्या है? कौन सी प्रोसेस चल रही है? क्या फिजिक्स की कोई प्रोसेस चल रही है? क्या केमिस्ट्री की कोई प्रोसेस चल रही है? Yes, absolutely right. लाइफ के अंदर जो प्रोसेस चल रही है that is a metabolic processes, metabolic processes. So हमारे सेल के अंदर होने वाले मेटाबॉलिक प्रोसेसेस यानी रिएक्शंस के रिजल्ट को हम लाइफ कहते हैं।
जरा सोचो, अगर कोई पर्सन जिंदा है, दो सेकंड में मर गया, जस्ट इमेजिन, दो सेकंड पहले ये बंदा जिंदा था, दो सेकंड में मर गया, उसके शरीर से गया क्या है? सब कुछ तो वही है, बॉडी के एक एक पार्ट वही है, कपड़े उसके वही है, every part, every even the blood, blood का फ्लो होना रुक गया, ठीक है, बट ब्लड तो है, पार्ट सब कुछ है, फिर गया क्या है उसमें? हम लोग सामान्य भाषा में उसको आत्मा कहते हैं, ये आत्मा वगैरह कुछ नहीं। तो गया क्या है? गया कुछ नहीं है, the process is stopped, simple, right? तो dear friend, once again, what is a life? Life is not nothing but the result of processes, metabolic processes taking place in a living cell. Cell क्यों बोल रहा हूं मैं? Because cell के अलावा कोई लाइफ नहीं है। अब आप लोग बोलेंगे वायरस की बात करेंगे हम, वायरस, साइंटिस्ट लोग कंफ्यूज है, वायरस को लिविंग कहेंगे कि नॉन लिविंग कहेंगे। It is on the threshold of living and non living things. Threshold मतलब मध्य, दोनों के बीच में। वायरस क्या है? वायरस में लिविंग की भी प्रॉपर्टी है और नॉन लिविंग की भी प्रॉपर्टी है। वायरस लिविंग कब रहेगा? जब वो हमारे सेल में जाएगा। कोरोना वायरस आप लोगों तो पहले ये ऑनलाइन का पैटर्न हम लोगों को कोरोना के कारण देने, बरोबर है। तो कोरोना वायरस जब आया था हम सब परेशान थे, क्यों? Because वो हमारे सेल में जाके डिवाइड होता है। पॉइंट टू बी नोटेड, हमारे सेल में जाके डिवाइड होता है। ऐसा क्यों? Because उसको सेल नहीं है, virus do not have cell, बरोबर। तो जिसमें सेल नहीं है उसमें लाइफ नहीं है, इसलिए वायरस को हमारे सेल का इस्तेमाल करना पड़ता है for the purpose of their living. Clear? So finally मैं आप लोगों को ये कहना चाहता हूं कि जिस ऑर्गेनिज्म में बेसिकली सेल है उस ऑर्गेनिज्म में लाइफ है। Clear? So life is related to the cell and cell is the basic structural and functional unit of our life. Clear? Good. तो चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब चलो हम लोगों ने biology का अर्थ तो जान लिया कि स्टडी ऑफ लाइफ। अब लाइफ हमारे सेल में है। सेल क्या है? हमारे बॉडी का पार्ट है, राइट? दुनिया में लिविंग ऑर्गेनिजम्स कितने हैं? बहुत सारे प्रकार के। सबके बॉडी में क्या है? सेल है। सेल से ही तो सब कुछ बनता है। तो हमारा जो सेल से स्टार्ट होता है वो बॉडी के एक लेवल्स होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के लेवल्स होते हैं। तो अब हम देखेंगे लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या ऑर्गेनिज्म, लेवल्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स।
ऑर्गेनिजम्स के लेवल, biology के लेवल्स। तो सबसे सिंपल बेसिक लेवल में कौन आता है? तो सेल आता है, सेल। क्लियर? सेल आप लोगों को अभी अभी कहा था हमारे बॉडी में सबसे बेसिक लेवल में है। लेकिन क्या हमारी बॉडी जस्ट सेल से बनी है? नो, बहुत सारे सेल्स एक साथ आएंगे तो टिश्यू बन जाता है, राइट? आप लोगों को पता है टिश्यू के बारे में। What is a tissue? Tissue is nothing but group of cells which is similar in origin, similar in function, and they are combinedly working together as a unit. Clear? हम मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म से, बैक्टीरिया यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरिया में टिश्यू नहीं है because they are unicellular, but basically cell तो है। बट हमारे अंदर हम लोग मल्टीसेलुलर है। ये लायन, टाइगर, डियर, एलिफेंट वगैरह, मैंगो ट्री वगैरह सारा उसमें क्या है? उसमें टिश्यूज है। टिश्यू की क्यों जरूरत है हमको? बिकॉज बॉडी को परफॉर्म्स करना है, अलग-अलग फंक्शंस करने हैं। बैक्टीरिया के सेल जितना फंक्शन करता है, क्या हमारे बॉडी का सेल भी उतने ही फंक्शन करता है? बिल्कुल नहीं। हम लोग एडवांस है, मल्टीसेलुलर है, हायर ऑर्गेनिज्म से, बॉडी में स्पेशलिटी है, तो फंक्शन ज्यादा चाहिए। तो जितने ज्यादा फंक्शन चाहिए, बॉडी में कॉम्प्लेक्सिटी चाहिए, right? Body should be complex. और हमारे बॉडी को कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए ये लेवल्स होते हैं, लेवल्स ऑफ एन ऑर्गेनिजम्स। तो डियर फ्रेंड्स, सबसे बेसिक लेवल में कौन है? सेल। नेक्स्ट लेवल टिश्यू। और बहुत सारे टिश्यू जब एक साथ आते हैं तो बनते हैं टिश्यू सिस्टम। कौन सा है? Tissue system. तो डियर फ्रेंड, कौन से टिश्यू सिस्टम है? आप लोगों ने कभी स्कूल में या फिर कहीं आप पढ़ा होगा, epithelial tissue system, the nervous tissue system, the muscular tissue system, right? तो ये हमारे टिश्यू सिस्टम है, बराबर। उससे हमारी कॉम्प्लेक्स बॉडी बनती है। ये टिश्यू सिस्टम जो है वो बहुत सारे टिश्यू सिस्टम एक साथ आते हैं तो क्या बन जाएगा? तो बन जाएगा हमारे बॉडी के organs, right? Organ is the next level of an system. अब ये ऑर्गन जो है, बॉडी के ऑर्गन कौन से है? जैसे कि मैं आप लोगों से बोल रहा हूं, ये माउथ, ये हाथ, ये मेरे आंखें, ये सारे क्या है? ऑर्गन से। इंटरनल बात करेंगे तो हम लोग kidney, liver, brain, intestine, small intestine, large intestine, what are they? They are organs, right? तो हम जैसे लोग मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म एक बहुत सारे ऑर्गन से बने हुए हैं। जब बहुत सारे ऑर्गन्स एक साथ आते हैं तब बन जाती है ऑर्गन सिस्टम।
राइट। अब ये ऑर्गन सिस्टम कौन सी चीज है? ऑर्गन सिस्टम मतलब फॉर एग्जांपल एक्सक्रीटरी सिस्टम जो किडनी से रिलेटेड है, वेस्ट मटेरियल को सेपरेट करती है। Second one nervous system, brain से रिलेटेड है, सोचने से रिलेटेड है। Next one the digestive system for the digestion purpose. हमारे फंक्शंस अलग है, हम कॉम्प्लेक्स है, बॉडी सिंपल नहीं है। जितने फंक्शंस अलग उतने सिस्टम्स अलग, राइट है। डाइजेस्टिव सिस्टम प्लांट्स में नहीं है, नर्वस सिस्टम प्लांट्स में नहीं है, because their body is large but not complex. Large होना और कॉम्प्लेक्स होना में बहुत फर्क है। Our body is not large, as large as the plant, but our body is more complex than the plants. जितनी कॉम्प्लेक्सिटी डियर फ्रेंड्स बढ़ेगी उतना बॉडी में ऑर्गन सिस्टम्स भी एडवांस होते जाएंगे। सिंपल सी बात करते हैं हम लोग, कौन से एक सादे ऑर्गेनिज्म को ले लो, एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अर्थवर्म को ले लो। अर्थवर्म भी ऑर्गेनिज्म है बट हमसे सिंपल है, छोटा है, तो उसके बॉडी में सिस्टम है, लेकिन हमारे इतने नहीं है, हमारे जैसे ऑर्गन्स नहीं है, राइट। तो the more the organism is getting complex, the more different systems are present in them. Clear? Okay. अब ये ऑर्गन सिस्टम से क्या बनता है? हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम, नर्वस सिस्टम, ये सिस्टम, वो सारे सिस्टम से मिलके बन गया है आपके सामने जो दिख रहा है कौन? ऑर्गेनिज्म। मैं कौन हूं? एक ऑर्गेनिज्म हूं। तो different organ system constitute together to form an organism, right. तो हम एक ऑर्गेनिज्म है, आप सब लोग एक ऑर्गेनिज्म है, हम सब लोगों की बॉडी इस तरीके से इस लेवल से बनी हुई है। लेकिन डियर फ्रेंड्स, वंस अगेन मैं कहता हूं, ये सारे लेवल काम कर रहे हैं, अलग-अलग काम कर रहे हैं। अलग-अलग क्यों काम कर रहे हैं? बिकॉज टिश्यू सबके अलग-अलग है, टिश्यू अलग-अलग फंक्शंस कर रहा है। फंक्शन यानी metabolic process. Clear? Tissue systems different different functions कर रही है, different metabolic process. Again I am repeating, life is biology का फिर से introduction. What? Life is nothing but the result of all the metabolic activities, metabolic reactions taking place in our cell. Clear? तो डियर फ्रेंड्स, आज हमारा जो टॉपिक था मेन, वो टॉपिक आप लोग तो जानते ही है। ये था हमारा टॉपिक इंट्रोडक्शन टू biology. चलो इंट्रोडक्शन हमारा हो चुका है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग और biology के अंदर डिटेल स्टडी करेंगे। बाय सब लोग।